नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे कई परतों, कई लेयर्स वाले आलू के बहुत ही बढ़िया पराठे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, मैं आपसे गारंटी लेती हूँ, मेरा वादा है कि आज से पहले आपने ऐसी रेसिपी ना ही देखी होगी और ना ही कभी बनाई होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक पैन में दो टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल डाल दिया है, साथ ही में सात आठ लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च को हमने तोड़ के डाल दिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे। तो सभी चीज़ों को हम एक से दो मिनट के लिए ही रोस्ट कर लेंगे ताकि इनका कच्चापन दूर हो जाए और हल्के से ये सॉफ्ट हो जाए। तो बस इसका कलर वगैरह हमने नहीं चेंज किया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। तो लीजिए, हमने इसे निकाल लिया है। अब हम उसी पैन में डाल देंगे दो तीन टेबलस्पून बेसन। तो बेसन को भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। चलाते हुए ही हमें रोस्ट करना है। फ्लेम को यहाँ पे लो ही रखेंगे। बस धीमी आंच में हम इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे ताकि हमारा बेसन बहुत ही बढ़िया तरीके से भून लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम डाल लेते हैं अपनी हरी मिर्च और अदरक लहसुन को एक ओखली में। तो हम इसको अब कूटेंगे। तो इस तरीके से कूटने से ना बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो बस इस तरीके से हम इसे कूट लेंगे ताकि जो हम रेसिपी बना रहे हैं ना उसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आए। तो चलिए फ्रेंड्स, हमने इसे कूट लिया है। अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो हमने इसको इसीलिए फ्राई कर लिया था हल्का सा ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। जब हम इसे कूटें तो ये अच्छे से कुट जाए। तो, तो इसी तरीके से हमने निकाल लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। तो यहाँ पे हमने चार आलू ले लिए हैं और एक हम परात ले लेंगे या जिसमें भी आप आटा लगाते हैं वो ले लें। तो बस ये हम आलूओं को ग्रेट कर देंगे। तो आलू को ग्रेट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हमें लम्स वगैरह इस रेसिपी में बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो बस इसी तरीके से आप देख सकते हैं हमने सभी आलूओं को ग्रेट कर लिया है। तो इसी तरीके से हम ग्रेट कर लेंगे। तो लीजिए, हमने आलूओं को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपना भुना हुआ बेसन। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप इस तरीके से बना लेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो अब हम इसमें डाल देंगे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही में मैंने यहाँ पे महीन महीन काट के प्याज लिया है। इसी में थोड़ी सी हमने हरा धनिया भी डाल दिया है। तो अब इसमें हम मसाले डाल लेंगे, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, हाफ छोटा चम्मच गरम मसाला और नमक डालेंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे दो कप आटा।
तो इस बात का ध्यान रखिएगा, दो कप ही हमने आटा यूज़ किया है। तो आप देख लीजिएगा कि किस हिसाब से आपके आलू हैं तो उस हिसाब से आप इसमें आटा डालिएगा। यानी कम बना रहे हैं तो कम आटा लीजिएगा, ज़्यादा क्वांटिटी में आलू ले रहे हैं तो उस हिसाब से आप ज़्यादा आटा ले सकते हैं। तो आपने देख सकते हैं कि हमने आलू और आटे को अच्छे से मैश कर लिया है, बिना पानी डाले ही हमने ये सख्त डो लगाया है। तो बस तेल डाल के हम इसे अच्छे से चिकना कर लेंगे इस तरीके से और इसको कवर करके पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया था। तो लीजिए हमारा आटा पहले से ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसको एक दो बार और मसल लेंगे ताकि हमारा जो आटा है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से चिकना हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसको हमने रख दिया था तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और चिकना हो गया है। तो चलिए हम सूखा आटा हाथ में लगा लेंगे और इस तरीके से हम एक लोई तोड़ लेंगे। जैसी हम नॉर्मल पराठे की बनाते हैं ना लोई तो बस उससे हमने थोड़ी सी बड़ी ली है। ज़्यादा हमें बड़ी भी नहीं लेनी है, बस हल्की सी लमसम उसी हिसाब से ही हमने ली है। तो इसको हम सूखा आटा लगा लेंगे और इसको हम अच्छे से बेल लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, जो मैं आपको बताऊंगी उस बात पे आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, तभी आपके पराठे बहुत ज़्यादा परतों वाले बनेंगे। तो हमने यहाँ पे पराठा बेल लिया था। अब यहाँ पे मैंने सूखा आटा डस्ट कर लिया है इसके ऊपर और एक चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ देसी घी। तो यहाँ पे देसी घी का ही यूज़ करिएगा, तभी आपके पराठे बहुत ही बढ़िया खस्ता और क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए भाई, हमने आटा और घी लगा लिया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, पहले मैंने इसको रोटेट किया, उसके बाद से सिलवटे, जैसे सिलवटे डालते हैं ना, बस उसी तरीके से हमने पराठे में सिलवटे डाल लेनी है। तो आप देख सकते हैं, बहुत ध्यान से यहाँ पे देखिएगा किस तरीके से हमने सिलवटे डाल रहे हैं। तो इस तरीके से ही बनाइएगा, तभी आपके बहुत ही ज़्यादा परतों वाले पराठे बनेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे जो चाकू से काट के बनाते हैं ना, तो वैसे भी आप बना सकते हैं। तो बस आप देख सकते हैं हमने सभी को इकट्ठा कर लिया, थोड़ा सा हाथों से दबा लिया है। अब हम इसको गोल कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैंने किया है, आप भी वीडियो को ज़रूर देख के इसी तरीके से ट्राई कीजिएगा। एक नहीं दो बार देखिएगा फ्रेंड्स, आपको ज़रूर ये रेसिपी अच्छी भी लगेगी और समझ में भी आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं कितनी परतें इसमें दिखाई दे रही है। हल्का हल्का हमने इसको प्रेस कर दिया है। अब हम इसमें लगा देंगे सूखा आटा और इसको हम हल्के हाथों से बेल लेंगे।
तो बहुत हल्के हाथों से हम बेल लेंगे। तो लीजिए भाई, हमारा पराठा बेल के तैयार है। परतें आपको दिखाई दे रही होंगी, जब ये सीखेगा तभी हमारी परतें अच्छे से खुलेंगी। तो जब हम इसको तवे पे डाल देंगे तो फ्लेम को यहाँ पे लो ही रखना है। लो फ्लेम पे ही हमें इसे सेकना है, इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। तो आप देख सकते हैं। तो अब हमने इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के देसी घी। तो देसी घी डालने से ये पराठे बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और बहुत ही बढ़िया खाने में लगते हैं। तो जैसे जैसे स्टीम पराठे के अंदर जाएगी, एक एक परत बढ़िया तरीके से खुलेगी। तो बस नीचे से भी हम इसे अच्छे से सिकने देंगे। तो देख सकते हैं आप कितना प्यारा कलर इसमें आ गया है। भी हमने एक चम्मच भर के देसी घी लगा लिया है और इसको हम अच्छे से नीचे से भी चलाते हुए ही बढ़िया से सेकेंगे। तो इस तरीके से घुमाते ज़रूर रहिएगा, तभी हमारा जो पराठा है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और क्रिस्पी बनेगा। तो लीजिए देखिए आप, हमने इसको कितना बढ़िया सेक लिया है। कलर तो इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आ गया है। तो आप देख सकते हैं एक एक परत इसकी खुल रही है। तो बस इसी तरीके से हम इसे अलटते पलटते हुए बढ़िया सा सुनहरा कर लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप इस तरीके से बना लेंगे ना तो आप भी कहेंगे कि क्या बात है। तो इस अनोखी ट्रिक और रेसिपी को ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा पराठा बिल्कुल तैयार हो गया है। जब ये हल्का ठंडा हो जाएगा तो ये और भी ज़्यादा बढ़िया लगेगा। तो एक पराठा मैंने बना लिया था, इसी तरीके से हम सभी पराठों को बना लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने सभी पराठों को बना के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं सभी पराठे कितने बढ़िया लेयर वाले बन के तैयार हुए हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जो हमने इसमें बेसन डाला है और लहसुन, हरी मिर्च, अदरक डाली है ना, वो इस पराठे को बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और डिलीशियस बनाता है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। ऐसी अनोखी रेसिपी मैं आपको गारंटी देती हूँ, ना ही कभी आपने बनाई होगी और ना ही कभी खाई होगी। तो आज हम इसे एंजॉय करेंगे टमाटो केचप के साथ। आप चाहे तो यहाँ पे दही भी ले सकते हैं या फिर हरे धनिया की चटनी भी ले सकते हैं। तो खुद ही आप देखिए कितने बढ़िया परतों वाले ये बने हैं। तो मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए, वाओ, एकदम बढ़िया, एकदम क्रिस्पी पराठा बना है। तो फ्रेंड्स, मेरी मेहनत मेरी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।